अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। इस मॉड्यूल में और इससे अगले मॉड्यूल में हम सोशल Entrepreneurial Motivation को पुश और पुल फैक्टर्स की टर्म में देखेंगे। अगरचे ऑथर्स जो हैं और स्कॉलर्स जो हैं वो बैकग्राउंड और कंटेंट की टर्म्स में बात करते हैं, लेकिन चूँकि बिज़नेस एंटरप्रेन्योरशिप में पुश और पुल फैक्टर्स की टर्म में ज़्यादातर मोटिवेशन की बात होती है, तो Social Entrepreneurship में भी it is getting increasingly popular कि Social Entrepreneurial Motivation को पुश और पुल फैक्टर्स में तकसीम किया जाए। इस मॉड्यूल में हम Push Factors की बात कर लेते हैं। Push Factors अमूमन दो तरह के होते हैं। Push Factors जो कि इकनॉमिक हों, for example lack of employment, social entrepreneur या सोशल एंटरप्रेन्योर टू बी, वो शख्स जो सोशल एंटरप्रेन्योर बनने जा रहा है उसको एम्प्लॉयमेंट की कमी हो, जॉब ना मिलती हो, वो अपने लिए काम ढूंढ रहा हो, that can push that person कि वो कोई अपना काम शुरू करे, एक एंटरप्राइज शुरू करे। कुछ Push Factors जो हैं वो नॉन इकनॉमिक हो सकते हैं। जो एम्प्लॉयमेंट है या जॉब है वो ज़रूरी है, नेसेसिटी है, लेकिन कुछ फैक्टर्स जो हैं वो नॉन इकनॉमिक हो सकते हैं। मसलन जॉब तो है लेकिन कोई शख्स जो है वो उससे सेटिस्फाइड नहीं है। ये जो डिससेटिस्फैक्शन विद द जॉब या डिससेटिस्फैक्शन विद द सिचुएशन जो है, ये लोगों को पुश करती है कि वो ख़ुद उसके अगेंस्ट, उस डिससेटिस्फैक्शन के अगेंस्ट कोई एक्शन लें, और अमूमन वो एक्शन जो है it results in some entrepreneurial activity, और हमारे केस में Social Entrepreneurial activity. Social Entrepreneurship के हवाले से जो Push Factors हैं उनमें नॉन इकनॉमिक फैक्टर्स ज़्यादा होते हैं, क्योंकि अभी तक मैंने जितने एंटरप्रेन्योर्स, कामयाब एंटरप्रेन्योर्स की स्टोरीज़ आपसे शेयर की, आपको याद होगा, वो डॉक्टर मोहम्मद यूनुस हों, वो बिल ड्रेटन हों, वो जेफ स्कोल हों, ये वो लोग हैं जो बहुत कामयाब बिजनेसमैन थे, अपनी अपनी फील्ड में कामयाब थे, एकेडमिक्स थे, प्रोफेसर्स थे, हायर लेवल पे जॉब्स कर रहे थे, कंसल्टेंट्स थे। तो इकनॉमिक फैक्टर्स उनके लिए इतने इम्पोर्टेंट नहीं हैं जितने कि non economic factors. Non economic push factors कौन-कौन से हो सकते हैं, ज़रा उनको देख लेते हैं। सबसे पहले सोसाइटी की नीड।
सोसाइटी की एक ऐसी सिचुएशन जो अनडिज़ायरेबल है, जो प्रॉब्लम है, जिसको हल करना ज़रूरी है, जिसकी वजह से लोगों की वेल बीइंग इफ़ेक्ट हो रही है। सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं दे फील बीइंग पुश्ड कि वो एडवांटेज्ड हैं, वो प्रिविलेज्ड हैं, उनके पास वो कैपेबिलिटी है, उनके पास वो सलाहियत है, वो मोटिवेशन है जो उनको पुश करता है कि वो इस मामले में कुछ करें जो उनको डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इफ़ेक्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है, लेकिन माशरे को चूँकि वो इफ़ेक्ट कर रहा है तो दे फील पुश्ड कि वो माशरे की उस ज़रूरत को पूरा करने की कोशिश करें, उस मसले को हल करने की कोशिश करें। इसी तरह और जो नॉन इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं उसमें एक इम्पोर्टेंट फैक्टर लोगों की वैल्यूज़ जो हैं वो हो सकती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल लोगों की रिलीजियस वैल्यूज़ या उनके जो रिलीजियस टीचिंग्स हैं वो उनको पुश करती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल क्रिश्चियनिटी में एक मजहबी फ़रीज़ा समझा जाता है कि जब कोई मुश्किल में हो तो उसकी ज़रूर मदद की जाए, उसके बगैर आपका मज़हब जो है वो कंप्लीट नहीं होता। क्रिश्चियन मॉरल वैल्यूज़ जिनको कहा जाता है या क्रिश्चियन मोरालिटी। इसी तरह बुद्ध मत में किसी को नुकसान ना पहुंचाने का जो कॉन्सेप्ट है या इस्लाम में ब्रदरहुड का जो कॉन्सेप्ट है, ये लोगों को पुश करता है। अगर वाकई लोगों को अपनी मजहबी तालीमात की समझ हो या जिस भी फेथ या जिस भी आइडियोलॉजी को वो फॉलो करते हों, अगर उनको उसकी समझ हो और वो उसको प्रैक्टिस करना चाहते हों तो दैट पुशेस देम कि वो कुछ करें उन लोगों के लिए जो एक अनडिज़ायरेबल सिचुएशन में हैं या जो डिस्क्रिमिनेटरी सिचुएशन माशरे में किसी भी वजह से हो गई है या कोई लोग जो वल्नरेबल हैं या एक्सप्लॉइट हो रहे हैं उनकी मदद के लिए। इसके अलावा जो नॉन इकोनॉमिक Push Factors हैं उसमें लोगों की मदद करने का जज्बा irrespective of the religion, being human जिसको हम कहते हैं कि इंसान होना जो है वो किस तरह साबित होता है या इंसान जो है वो दीगर मखलूक़ात से कैसे मुमताज़ है, अशरफुल मखलूक़ात कैसे है कि वो मुश्किल वक्त में दूसरे के काम आता है, उसके अंदर इन बिल्ट है कि वो दूसरों को हेल्प करेगा। तो ये जो इंसान होने का ह्यूमैनिटेरियन जो हेल्पिंग मोटिवेशन है ये लोगों को पुश करता है। कुछ लोगों में कुछ दूसरे लोगों की निस्बत ज़्यादा होता है जो उनको पुश करता है कि अगर कोई मुसीबत में है या किसी मसले में है तो उसकी मदद करें, उसको हेल्प करें। इसी से रिलेटेड एक फैक्टर जो है वो वॉलंटियरिज्म का है। आपने अक्सर सर्वेज सुने होंगे कि फ़लाँ कौम जो है वो वॉलंटियरिज्म में इतने ही आगे है, फ़लाँ कौम जो है वो वॉलंटियरिज्म में इतना इस लेवल पर है, पाकिस्तानी किसी से पीछे नहीं है। तो एक कल्चर होता है वॉलंटियर करने का। हम लोग तो जैसे सड़क के किनारे कोई छोटा सा कोई हादसा हो गया, सारे जमा हो जाते हैं।
अपनी तरफ से हेल्प करने की कोशिश करते हैं, अगरचे बाज़ औक़ात नहीं भी कर पाते। तो सोशल एंटरप्रेन्योर हम में से वो लोग हैं जिन्हें वो वॉलंटियर करने का जज्बा पुश करता है and they have the capability and the capacity, उनके पास वो स्किल्स होती हैं कि उनका वो जो पुश फैक्टर है वो सही तौर पर चैनल हो पाता है and they can actually make a difference. वो डिफरेंस जो है वो क्रिएट कर सकते हैं, यानी प्रॉब्लम को रिड्यूस कर सकते हैं या उसको सॉल्व कर सकते हैं। इसी तरह एनवायरमेंटल इश्यूज़ हैं। बज़ाहिर हम में से लोग जो हैं एजुकेटेड लोग, उनको सारी समझ है, हम क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं, हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करते हैं, लेकिन हमारी जो डेली प्रैक्टिसेस हैं अगर हम उन पे गौर करें तो वो बिल्कुल भी क्लाइमेट फ्रेंडली नहीं है, वो सस्टेनेबल नहीं है। सोशल एंटरप्रेन्योर्स हम में से वो लोग हैं जिन्हें उनकी अवेयरनेस पुश करती है, उन्हें मोटिवेट करती है कि वो अपनी अवेयरनेस को चैनल करें, इन प्रैक्टिस कुछ ऐसे स्टेप्स लें जिनके ज़रिए से इन इश्यूज़ को जो कि बज़ाहिर इंसानी कैपेसिटी से, इंसानी बसात से बाहर नज़र आते हैं, उनको हल करने के लिए, उनको रोकने के लिए या रिवर्स करने के लिए जो डैमेज हो चुका है वो एफर्ट करें। फॉर एग्ज़ाम्पल डिफॉरेस्टेशन का इशू है, हम अक्सर देखते हैं, आज मैं जिस सड़क से गुज़रती हूँ वहाँ पे इतने दरख्त हैं, कल मैं उस सड़क से गुज़रती हूँ कट गए आधे दरख्त। तो as a social entrepreneur probably मैं वो शख्स होंगी जो मोटिवेटेड फील करेगी कि यहाँ दरख्त कट गए हैं किसी वजह से, सड़क को चौड़ा करने के लिए, पाइप बिछाने के लिए या किसी और मकसद के लिए, तो मैं कहीं और कुछ दरख्त ऐड करूं ताकि ओवरऑल जो क्लाइमेट है उसमें जो नेगेटिव रिएक्शन है वो कम हो सके, उसको रिड्यूस या स्लो किया जा सके। सो सोशल एंटरप्रेन्योर्स हम सब की तरह, मेरे आपकी तरह के इंसान हैं, लेकिन वो हमारी निस्बत ना सिर्फ ज़्यादा अवेयर हैं बल्कि दे फील पुश्ड के जो मसाइल हैं वो उनकी वजह से महसूस करते हैं कि उनको कोई ताकत है जो धकेल रही है कि वो उन मसाइल को हल करने के लिए कोशिश करें, और इसको पुश मोटिवेशन या नेसेसिटी मोटिवेशन कहा जाता है कि out of necessity they are compelled to take action, they are compelled to adopt a social mission and they are compelled or pushed to play their part. Thank you.